Hello everyone, welcome to Engineers Adda guys, myself Rajat Singh और आप सभी का engineers adda के इस प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। जितने भी बच्चे हैं जुड़े हुए हैं, जुड़ रहे हैं, जल्दी से जल्दी फटाफट सेशन में आ जाओ। और रोज की तरह हम लोग आज भी मज़ेदार क्वेश्चंस करने वाले हैं इस सीरीज़ में। तो एक बार यार सबकी एनर्जी चाहिए, सबका प्रेजेंस चाहिए, सभी लोग फटाफट आ जाओ, जल्दी से जल्दी जुड़ जाओ। उसके बाद हम सेशन को स्टार्ट करते हैं और फटाफट क्वेश्चंस रोज की तरह आपके स्क्रीन पे आएंगे और उसके साथ आपको जवाब देना होगा पोल के माध्यम से पर्टिकुलर चैट सेक्शन में। तो लाइव चैट सेक्शन में आप लोग को पोल मिलेंगे, चार ऑप्शन होंगे, जो ऑप्शन आपको करेक्ट लगेगा वो आपको ऑप्शन चेक करना है और अपना इवेल्युएशन खुद से भी करना है। I hope आपको सभी को मेरी आवाज़ और वीडियो सब कुछ प्रॉपर दिखाई दे रहा होगा, क्लियर दिखाई दे रहा होगा। एक बार कंफर्म करें, उसके बाद सेशन को स्टार्ट करते हैं गाइज, है ना। गुड इवनिंग विपिन, पूजा, अलमाद्री, जितने भी बच्चे हैं, प्रसन्नजीत, सुभाष। और देखो यार लास्ट सेशन का जो पीडीएफ था वो भी मैं शेयर कर दूंगा आप लोगों से, वो मैंने अभी टेलीग्राम ग्रुप पे भेजा नहीं था, टेलीग्राम ग्रुप पे उसका भी पीडीएफ जो है पूरा का पूरा जो क्वेश्चंस थे उसके पीडीएफ मैं भेज दूंगा, ठीक है। चलिए, welcome welcome, सभी का welcome है, ऑल क्लियर है, ओके। तो गाइज अगेन मैं आपको स्टार्ट करने से पहले कुछ रूल्स, कायदे कानून बताना चाहूँगा। कुछ लोग नए होंगे, कुछ लोग पुराने होंगे, जानते होंगे। आपको अपना इवेल्युएशन खुद करना है। इवेल्युएशन के लिए बड़ा ही सिंपल सा प्रोसेस है। करेक्ट क्वेश्चन के लिए प्लस वन मार्क्स अलॉट करिएगा अपने आप को, खुद को, और फॉर इनकरेक्ट माइनस one by four. Last में आप अपने परसेंटेज को कैलकुलेट करना और लास्ट में मैं एक जनरल व्यू दूंगा कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं, तो आपकी प्रिपरेशन जो है वो प्रॉपर चल रही है और कहाँ पे आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। तो डेली के सेशन में हम लोग इस तरीके से कुछ सेशन को पूरा का पूरा कवर करते हैं। और जितने भी इंजीनियर्स जुड़े हैं ना, सभी को एक बार जरूर बोलूँगा कि सेशन में आते हैं तो सेशन को लाइक जरूर किया कीजिए। मैं बार बार बोलता हूँ, सेशन को लाइक करने से ना तो मुझे कुछ बेनिफिट मिलेगा ना आपको, लेकिन हाँ उन बच्चों को जिनको ये सेशन देख ही नहीं पाते होंगे उन तक नोटिफिकेशन जरूर जाएगी। कुछ चार पाँच छः दस हमारी फैमिली और बढ़ेगी, ठीक है। सेशन को स्टार्ट करने से पहले कुछ बैचेस जो हैं, नए बैचेस हैं, उनके बारे में बता दूं। जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड होंगे, जिनको सब्जेक्ट पढ़ने हैं पूरे डिटेल्ड में, वो ज्वाइन कर सकते हैं। NBCC JE का बैच जो कि आठ अप्रैल से स्टार्ट होगा, और एक ये आरंभ बैच है जो कि दो दिनों बाद चौबीस मार्च से ही स्टार्ट हो रहा है। ये सभी के सभी JE AE एग्जामिनेशन के लिए वैलिड है, चाहे एसएससी JE की प्रिपरेशन कर रहे हो या आरआरबी JE की प्रिपरेशन कर रहे हो।
या फिर अदर स्टेट JEE एग्जामिनेशन, क्योंकि इसमें नॉन टेक में पूरा पोर्शन कवर कराया जा रहा है, टेक्निकल में भी पूरा। तो आरंभ बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने का प्रोसीजर सेम है, अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, वहां जाके इसको ज्वाइन करेंगे। डिस्काउंट के लिए आप लोग यूज कर सकते हो Y293, ये मेरा कोड है, जिससे आपको अधिकतम मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। जिसको भी परचेस करना होगा पेमेंट से पहले ये कूपन कोड लगाने का ऑप्शन आएगा, वहां पे ये कूपन कोड अप्लाई करिएगा, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा मैक्सिमम। चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और शुरुआत कई बार ऐसा होता है कि हमारी शुरुआत जो होती है वहीं थोड़ी सी टफ हो जाती है, कठिनाई शुरू में ही देखने को मिल जाती है। आज का कुछ सेशन कुछ ऐसा ही है। जब आप स्टार्ट करोगे, जब आप स्टार्ट करेंगे क्वेश्चंस, तो ऐसा जरूरी नहीं है कि पेपर में शुरुआत में आपको आसान क्वेश्चन ही मिले। पेपर में भी ऐसा होता है कि क्वेश्चन स्टार्टिंग में ही आपको टफ क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। तो फटाफट बताइए आप लोग यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर। कोई बात नहीं यार, एडमिट कार्ड आ गया तो ठीक है, अभी यहाँ पे सेशन को अटेंड कर लो, एडमिट कार्ड बाद में देख लेना। पहले इसको सेशन को अटेंड कर लो, एडमिट कार्ड वगैरह तो सब आते रहते हैं और आएंगे जाएंगे, लेकिन अगर प्रिपरेशन सही रहेगी तो एग्जाम भी निकलेगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन, और पोल आपके सामने मैं क्रिएट कर दे रहा हूँ। अभी पोल आपको दिखाई देगा फर्स्ट क्वेश्चन का, पोल में ही आप लोग को आंसर करना है। थोड़ा सा टाइम इसलिए इसमें दे दे रहा हूँ कि इसको सॉल्व करिए, थोड़ा सा इसमें समय लगेगा, है ना। कभी कभी कुछ कुछ समय वाले क्वेश्चन, टाइम टेकिंग क्वेश्चन आ जाते हैं। तो इसका क्वेश्चन देखिए, पढ़िए, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा तो। आई थिंक अभी दिख रहा होगा सबको क्लियर, पोल भी दिखाई दे रहा होगा। क्या लिखा हुआ है रीड आउट कर देता हूं। The rain rainfall figure figures of successive 30 minute intervals are, मतलब रेनफॉल फिगर्स मतलब रेनफॉल का डेटा दिया हुआ है ये 30-30 मिनट के इंटरवल पे 35 40 120 85 45 45 30 mm per hour. If the phi index is 35 mm per hour, determine the W index. W index निकालना है, फाई इंडेक्स दिया हुआ है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बेहतरीन इस क्वेश्चन को मैं बोलूंगा। जल्दी से जल्दी यहाँ पे आंसर करें आप लोग। और पोल आपको दिखाई दे रहा होगा, आई थिंक सबको पोल दिखाई दे रहा है ना। पोल में आप जवाब दे सकते हैं, जितने भी बच्चे हैं पोल में आप अपना जवाब दे सकते हैं गाइज। ठीक है, चलिए।
आ रहा होगा, आ रहा होगा, पोल दिख रहा होगा। चलो तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन में क्या पूछा है, इस क्वेश्चन को अच्छे से समझाता हूँ, थोड़ा सा समझना। फाई इंडेक्स जो दिया हुआ है पैंतीस M M per hour, phi index क्या बताता है? फाई इंडेक्स बताता है कि इससे ज्यादा रेनफॉल अगर होगी तो रन ऑफ होगा, रन ऑफ कंट्रीब्यूट करेगा रेनफॉल। तो 35 एम एम पर आवर से अगर ज़्यादा वर्षा होती है तो आपका रन ऑफ में कंट्रीब्यूशन होगा। ये फाई इंडेक्स ये बता रहा है, सिंपल सी बात है। और फाई इंडेक्स क्या होता है, अगर फॉर्मूले वाइज बात करें तो excess rainfall minus run off upon time of excess rainfall. जिस दौरान वर्षा अत्यधिक हो रही है, किससे ज़्यादा हो रही है, जो इनफिल्ट्रेशन है उससे ज़्यादा वर्षा हो रही है, जिसमें रन ऑफ निकाला, पानी जो सरफेस पे बह रहा है, तो उसके दौरान जो फाई इंडेक्स यहाँ से हम निकालेंगे यहाँ से। और डब्ल्यू इंडेक्स आपसे पूछा है, फाई इंडेक्स देके डब्ल्यू इंडेक्स पूछा है। डब्ल्यू इंडेक्स क्या होता है? Total rainfall minus run off upon total time. अब आपको कैसे भी करके ये आर की वैल्यू निकालनी है। टोटल रेनफॉल तो निकाल सकते हो, पी की वैल्यू, आर निकल जाए तो हमारा काम हो जाए। टी तो दिया ही हुआ है, तीस तीस मिनट के इंटरवल पे है, और टोटल कितने दिए हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन दिए हुए, यानी कि थ्री पॉइंट फाइव आर का पूरा का पूरा रेनफॉल दिया हुआ है। आर कैसे भी कैलकुलेट करना है, तो आर देखो कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पैंतीस से जो ज़्यादा वाला है वही फाई इंडेक्स में आएगा, पैंतीस से जो ज़्यादा वाला है वही फाई इंडेक्स में आएगा ना। देखो ये वाले तीस एम एम तो रन ऑफ में कंट्रीब्यूशन नहीं करेगा, तो फाई इंडेक्स में इसको तो काउंट करेंगे नहीं। तो कितने कितने हैं पैंतीस से ज़्यादा वाले, एक तो पैंतीस, चालीस, एक सौ बीस, पचासी, फोर्टी फाइव और फोर्टी फाइव। इनको जरा ऐड करिए सबको, सबको ऐड करके और इसमें क्या करो, इसमें पॉइंट फाइव यानी कि थर्टी मिनट्स के लिए है तो पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल रेनफॉल इन एम एम में आ जाएगा ना। इन सबको जोड़ते जाओ और सबको जोड़ने के बाद क्या करो, इसमें पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई कर दोगे तो पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई, पहले इसको सबको जोड़िए कितना आ रहा है, एम एम पर आवर में आएगा। ये जो यूनिट है सबकी एम एम पर आवर में दिया हुआ है। यहाँ से सबको ऐड करेंगे आप, कितना आ रहा है ऐड करने के बाद, और बताइए उसके बाद इसमें क्या करिए आप लोग, इसमें पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई कर दीजिए। तीन सौ सत्तर आ रहा है, तीन सौ सत्तर आ रहा है अगर, तो थ्री सेवेंटी में, थ्री सेवेंटी में पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे तो पीई आ जाएगा। पीई की वैल्यू आ जाएगी थ्री सेवेंटी इंटू पॉइंट फाइव, क्योंकि थर्टी मिनट्स के लिए है, तो ये पी इफेक्टिव जो रेनफॉल है वो कितना हो जाएगा one eighty five. One eighty five time duration कितना है, छः टर्म लियो, छः टर्म लियो, यानी कि थ्री आवर टोटल टाइम हो जाएगा। टी की वैल्यू हो जाएगी थ्री आर, क्योंकि तीस तीस मिनट के छः टर्म है तो यानी कि तीन घंटे बारिश हो रही है। अब फाइव वाले फॉर्मूले में हम लोग वैल्यू रख देते हैं, फाइव वाले फॉर्मूले में वैल्यू रख के हम लोग निकाल लेते हैं आर की वैल्यू। थर्टी फाइव फाइव की वैल्यू थी, ये हमने निकाल लिया one eighty five minus R divided by three. यहाँ से आर की वैल्यू निकल जाएगी। आर की वैल्यू कितनी आ रही है फटाफट बताइए जरा एक बार। आर की वैल्यू आ रही होगी यहाँ से अस्सी एम एम।
एटी एम एम। जैसे ही आर निकला डब्ल्यू इंडेक्स निकल निकल जाएगा। डब्ल्यू इंडेक्स क्या है, total P minus R divided by total time. Total P कितना हो जाएगा, ये एक सौ पचासी था, इसमें और कितना जोड़ दोगे, थर्टी इंटू पॉइंट फाइव यानी कि पंद्रह और जोड़ दोगे टोटल रेनफॉल के लिए। ये तीन सौ सत्तर था, इसमें तीस और जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा, चार सौ। चार सौ इंटू पॉइंट फाइव कर देंगे, चार सौ इंटू पॉइंट फाइव करेंगे गाइस तो यहाँ पे आपको टोटल रेनफॉल मिल जाएगा कितना, दो सौ। दो सौ मिल जाएगा टोटल रेनफॉल। दो सौ माइनस आर की वैल्यू आप अस्सी निकाल चुके हो, divided by time seven point five, sorry three point five हो जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव आवर्स हो जाएगा टोटल टाइम। थ्री पॉइंट फाइव आपने क्योंकि सात अलग अलग इंटरवल में सात टर्म है तीस तीस मिनट के इंटरवल पे, तो तीन दशमलव पाँच घंटे। यहाँ से डब्ल्यू इंडेक्स की वैल्यू, और डब्ल्यू इंडेक्स की वैल्यू आप जब कैलकुलेट करेंगे तो आ रही होगी thirty four point two eight something M M per hour, thirty four point two eight आ रहा होगा यहाँ पे आंसर आपका। Third option, sorry third option नहीं, कौन सा, हाँ थर्ड ऑप्शन ही अप्रॉक्स थर्टी फोर पॉइंट टू एट आ रहा है, यानी कि थर्टी फोर पॉइंट थ्री, यही ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पे। और थर्टी थ्री परसेंट स्टूडेंट ने थर्ड ऑप्शन को सही बताया है। तो क्वेश्चन डेफिनेटली थोड़ा सा ना, पहले ऐसा होता है कि कई बार आपको स्टार्टिंग में ही टफ क्वेश्चन मिल जाएगा। खैर घबराने वाली बात नहीं है, चलिए अगला क्वेश्चन आसान भी मिलेगा, स्किप भी करना आना चाहिए अगर नहीं हो पा रहा है तो। हालांकि ये क्वेश्चन इजी था, बस समझने का खेल था। सेकंड क्वेश्चन पोल आपकी स्क्रीन पर रहा, आप इसका जवाब दीजिए पोल में। और अक्सर ऐसा होता है कि कई बार ना हम एक्सपेक्ट करते हैं कि शुरुआत में आसान क्वेश्चन मिल जाए, तो ऐसा होता नहीं है, वो मनोबल को आपके डाउन करता है बस केवल। लेकिन इतना जरूर याद रखना कि टफ क्वेश्चंस आगे है तो पीछे आसान भी होंगे। पेपर को पूरा देखना है तो हर क्वेश्चंस को सही समय पे ख़त्म भी करना सीखना है, ठीक है। Next, the instrument use for measuring evaporation is. Question second का आंसर आपको करना है। Instrument use for measuring evaporation is. फटाफट आंसर करिए जल्दी से जल्दी, आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, सभी लोगों को बताना है, फटाफट बताइए विच वन इज करेक्ट, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। और यार सेशन में अभी भी देखो 180 वॉचिंग है, 90 लाइक्स हैं केवल, आधे लाइक्स हैं केवल, सेशन को लाइक भी कर दीजिए। तो चलो यहाँ पे जो गलती मैं एक्सपेक्ट कर रहा था वो गलती कर ही दिया आखिर में लोगों ने, कुछ लोगों ने। और फिर गलतियों को सुधारने के लिए कोई ऑप्शन होता नहीं है पोल में, वो तो सबमिट हो गया, अब आंसर तो मेरे सामने दिख रहा है, है ना। कुछ लोग हाइग्रोमीटर लगा दिए हैं, मतलब चलो लेसीमीटर को गलती समझ लिया तो हाइग्रोमीटर को बता दिया कि चलो हाइग्रोमीटर हो जाएगा सर, वो लेसीमीटर नहीं है तो हाइग्रोमीटर हो जाएगा, ठीक है। आपने इवेपोरेशन मेजरमेंट के लिए कोई इंस्ट्रूमेंट का नाम सुना है क्या? इवेपोरीमीटर सुना होगा, पैन।
इवेपरीमीटर। इवेपरीमीटर का यूज हम लोग करते हैं, इवेपरीमीटर का। इवेपरीमीटर तो सुना होगा सबने। इवेपरीमीटर और एटमोमीटर दोनों एक ही नाम है। इवेपरीमीटर को ही एटमोमीटर बोलते हैं। यहाँ पे जितने भी बच्चों ने बी ऑप्शन किया है उनका आंसर करेक्ट है, हाइग्रोमीटर गलत है, ठीक है। लेसीमीटर किसके लिए यूज होता है? इवेपोट्रांसपिरेशन के लिए, इवेपोरेशन के लिए नहीं। लेसीमीटर या टैंक लेसीमीटर दिया रहे तो ये इवेपोट्रांसपिरेशन के लिए यूज होता है, राइट। तो यहाँ पे B option is absolutely correct और 26% बच्चों ने केवल बी ऑप्शन दिया था, बाकी फर्स्ट ऑप्शन को 35% बच्चों ने और 33% स्टूडेंट ने थर्ड ऑप्शन को दिया है। चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्ड और पोल आपकी स्क्रीन पे। आज क्वेश्चन आप लोगों से ज़्यादा गलती होंगे क्योंकि आज ऐसे क्वेश्चंस मैं लेकर आया हूं कि आपसे गलतियां हों, ठीक है। और गलतियां होंगी तो कोई बड़ी बात नहीं है, ये एग्जाम में गलतियां नहीं हो रही, एग्जाम से पहले हो रही हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है कि पहले आप सीख भी रहे हो। चलिए question number third, question number third का आंसर करिए। यहाँ पे देखो क्या बोला है, the observed annual runoff from the basin area, 500 kilometre square का एक एरिया है जिसमें से रनऑफ को ऑब्जर्व किया जाता है 150 mega metre cube, million metre cube दिया हुआ है, यानी कि टेन टू पावर सिक्स का मल्टीप्लाई कर देंगे, मीटर क्यूब में आ जाएगा। And corresponding annual rainfall over the basin duration is same year is 750 mm। 750 mm की यहाँ पे रेनफॉल दे दिया है। What is the run off coefficient? Run off coefficient पूछा है यार। रन ऑफ कोफिशिएंट क्या होता है? आपको फॉर्मूला तो ये पढ़ा होगा ना, run off equal to run off coefficient into rainfall. इसी फॉर्मूले पे ये क्वेश्चन सॉल्व करना है और बावन परसेंट स्टूडेंट ने बोला है कि सर यहाँ पे आंसर जो होगा वो बी ऑप्शन होगा। इसको भी स्किप कर रहे हो यार, इसको स्किप करने वाला क्वेश्चन है क्या? ऐसे क्वेश्चन को तो देखते के साथ आंसर टिक कर दोगे, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं है। बनेंगे, प्रैक्टिस करोगे बनेंगे, पूरे हाइड्रोलॉजी के क्वेश्चंस नहीं, हाइड्रोलॉजी पढ़ोगे तो बिल्कुल बनेंगे यार। बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं ये सब, ये सब क्वेश्चन तो गलत करने ही नहीं आपको। अब रन ऑफ में आपको देखो रेनफॉल डेप्थ दिया हुआ है, आपको रेनफॉल की डेप्थ दिया हुआ है 750 mm, लेकिन आपको रन ऑफ की डेप्थ नहीं दी हुई है, वॉल्यूम दिया हुआ है। वॉल्यूम में एरिया का डिवाइड कर दोगे डेप्थ मिल जाएगा। वॉल्यूम में एरिया का डिवाइड कर देंगे हम, ये मीटर क्यूब में हो जाएगा। यहाँ पे एरिया कितना दिया हुआ है 500 किलोमीटर स्क्वायर, यहाँ पे भी इसको भी मीटर स्क्वायर में बदल देंगे तो ten to power six metre square हो जाएगा ना, kilometre ten to power three, ten to power three, दो बार मल्टीप्लाई कर दिया, मीटर स्क्वायर में बदल गया। टेन टू पावर सिक्स से टेन टू पावर सिक्स कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, ये कितना हो गया तीन और ये कितना हो गया दस, थ्री अपॉन टेन मीटर में आ गया। और इंटू अगर थाउजेंड कर दें तो ये क्या हो जाएगा, एम एम में बदल जाएगा, तो कितना हो जाएगा तीन सौ, तीन सौ एम एम आ गया आपको रन ऑफ। और सी आर इंटू रेनफॉल दिया हुआ है सात सौ पचास एम एम, तो सी आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीन सौ अपॉन सात सौ पचास, तीन सौ में सात सौ पचास का भाग दे दो, आपको आंसर मिल जाएगा। कितना आ जाएगा आपका पॉइंट फोर आंसर आ जाएगा, point four is the correct answer है ना, two by five point four आ जाएगा, पॉइंट फोर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। सी आर की value run off coefficient point four आ जाएगा यहाँ से। तो जिन बच्चों ने यहाँ पे पॉइंट फोर दिया था वो उनका आंसर सही है, लेकिन बासठ परसेंट स्टूडेंट ने पता नहीं कैसे गलती कर दी यहाँ पे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the probability of a ten year flood to occur at least once in next five year. बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, अच्छे से पढ़िए और आंसर करिए। पोल आपको सबमिट कर दे रहा हूं यहाँ पे, पोल में आपको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर फोर्थ का। चलिए गाइज फटाफट आंसर करेंगे। अब ऐसे क्वेश्चन में ना, ऐसे क्वेश्चंस में आपको दिमाग पूरा चकरा जाता है। हम बिल्कुल सही कह रहे हो, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस में दिमाग इसलिए चकराता है क्योंकि कैलसी तो है नहीं आपके पास, एग्जामिनेशन में आपके पास कैलकुलेटर तो अवेलेबल रहेगा नहीं। अब यहाँ पे टेन ईयर्स ऐसा सब डेटा दे दिया, लेकिन आपको मैं सॉल्व करके यहाँ बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि एग्जामिनेशन में इसके ऑप्शंस को कैसे सेट किया जाता है। ऑप्शंस कई बार बहुत अच्छे ढंग से प्रिपेयर करके ऐसे रख देते हैं कि आप बिना कैलसी के भी सही आंसर चूज कर सकते हो। यहाँ पे तो खैर कैलसी की जरूरत जरूर पड़ेगी इस क्वेश्चन को, लेकिन एक बार आप लोग सॉल्व कीजिए। फोकस करो यार, आज तो तुम लोग एडमिट कार्ड एडमिट कार्ड का नारा लगाने लगे हो, है ना। क्वेश्चन नंबर फोर्थ फटाफट। अच्छा, probability of a flood to occur in at least once in five year, यही पूछा है, at least once. Ten year flood है, टेन ईयर फ्लड है मतलब T, probability of occurrence one by T होता है, वन अपॉन टेन हो जाएगा, यानी कि probability of occurrence point one. Non occurrence होता है वन माइनस पी यानी कि पॉइंट नाइन हो जाएगा ये प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉन अकरेंस। दस सालों में से अगर लिखा है probability of occur at least once in next पांच सालों में, अगले पांच सालों में कम से कम एक बार आए, कम से कम एक बार आए तो उसको कैसे निकालते हैं, वन में से एक भी बार ना आए, पांच सालों में एक भी बार ना आए, उसको हम लोग माइनस कर देते हैं, ठीक है। रिस्क और रिलायबिलिटी दोनों पढ़ा होगा टर्म ना, तो बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन था, बस इसमें कैलकुलेशन वाला चक्कर है। ये पॉइंट नाइन की पावर जो फाइव है ना, इसको कैलकुलेट करोगे तभी आपको प्रोबेबिलिटी मिलेगी, और इसको कैलकुलेट करना ही थोड़ा सा टफ टास्क है। पॉइंट नाइन को पांच बार मल्टीप्लाई करना है ना, ये दस भी आ सकता था, दस टेन ईयर्स लिख देता यहाँ पे एट ईयर्स लिख देता तो आठ पावर हो जाती। तो इसको कैलकुलेट करना तो कई बार ऑप्शन में यही मिल जाता है, ये सेम टू सेम इतना ही लिखा हुआ मिल जाता है, तो आप ऑप्शन को टिक कर दोगे, सही ऑप्शन चूज कर लोगे। तो कई बार ऐसा लिखा हुआ मिल जाएगा ऑप्शन में, तो आप सही चूज कर लेंगे। यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ रहा होगा पॉइंट फोर जीरो नाइन यानी कि पॉइंट फोर वन यानी कि forty one percent B option is absolutely correct. और जो लोग विदाउट कैल्सी तुक्का मार रहे हैं उनका आंसर गलत है, तुक्के में हमेशा ही गलत होता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो फिर से उसी टाइप का क्वेश्चन है, इसको फटाफट सॉल्व करा देता हूँ, पोल सबमिट कर देता हूँ पांचवें क्वेश्चन का, और इसको भी आप लोगों को सॉल्व करना। आप जिस मेथड से बताया उसी मेथड से सॉल्व करके फटाफट आंसर बताओ एक बार आप लोग। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का, चलिए विच वन इज करेक्ट. यहाँ पे क्या है, a six hour rainfall of six centimetre at a place A was found to have a return period of forty years. चालीस साल रिटर्न पीरियड दिया दे रखा है इसका यार, है ना। यानी कि P की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one by forty. One by forty की वैल्यू निकालोगे पॉइंट जीरो टू फाइव, और Q की वैल्यू निकालोगे वन में से इसको घटा दोगे P को, तो ये आ जाएगा पॉइंट नाइन सेवन फाइव। P और Q मिल गया। अब आपको पूछा है कि बीस सालों में एटलीस्ट वंस, कम से कम एक बार, यानी कि वही प्रोबेबिलिटी हो जाएगी वन माइनस क्यू की पावर ट्वेंटी, one minus point nine seven five की पावर ट्वेंटी। अब बताओ ये कौन सा कैलकुले, ये बिना कैलकुलेटर के हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। लेकिन ऑप्शंस अगर ऑब्जेक्टिव में आते हैं तो आपके लिए जो नहीं होगा वो दूसरा कोई भी नहीं कर पाएगा। तो कई बार ऐसा दे देते हैं लोग ऑब्जेक्टिव पेपर में भी, जहाँ कैल्सी अलाउड नहीं होता वहाँ भी ऐसे क्वेश्चंस दे दिए जाते हैं। क्या कर सकते हो, स्किप करोगे। अगर ऑप्शंस ऐसे हैं तो स्किप करोगे, अगर यही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है सेम टू सेम तो आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर यहाँ पे आएगा पॉइंट थ्री नाइन सेवन, यहाँ पे point three nine seven, D option is absolutely correct, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, कोई इलाज नहीं था इसका, और ऐसे क्वेश्चन से घबराना नहीं है, मिलते हैं एग्जामिनेशन में आपको भी मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड छोटा सा फॉर्मूला ही पूछ लिया है। इस क्वेश्चन का आंसर तो सभी के सभी बच्चे दे सकते हैं, फटाफट बताइए क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर करें।
चलिए, और सेशन को लाइक कर दो यार, जितने भी लोग हो, जितने भी लोग एटलीस्ट प्रेजेंट हैं अभी इस टाइम पे, सेशन को लाइक कर दीजिए फटाफट। To estimate the magnitude of flood peak QP by the formula QP equal to, ये फॉर्मूला दिया हुआ है 124A, थोड़ा सा जूम कर देता हूं ताकि आपको दिखाई दे। Where A is what, A क्या है यहाँ पे, catchment area in kilometre square. This formula is termed as, इस फॉर्मूले को हम किस नाम से जानते हैं, Dickens formula, English formula, Reeves formula, rational formula. सारे के सारे फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। डिकेंस फार्मूला, रिवीज फार्मूला तो बहुत बेसिक है, कई बार पूछे जाते हैं, है ना, फ्लड पीक के लिए। डिकेंस में आपको बताया भी था, पावर में अब जितने वर्ड हैं, लेटर हैं यहाँ पे। खैर इसका पहले आंसर दीजिए आप लोग सर जल्दी से जल्दी। कुछ लोगों ने तो डिकेंस फार्मूला देखते के साथ टिक कर दिया, बेटा ऐसा कब पढ़ लिया डिकेंस ने ऐसा फार्मूला। डिकेंस भी सोच रहा होगा, उसकी आत्मा सोच रही होगी कि ये मैंने फार्मूला कब दे दिया। डिकेंस की आत्मा सोच रही होगी ये फार्मूला मैंने कब दे दिया, मुझे तो पता ही नहीं है, और बच्चे तो ये बोल रहे थे। चलो अब थोड़ी सी बुद्धि जगी। इंग्लिश फार्मूला बिल्कुल करेक्ट बोल रहे हैं आप लोग, इंग्लिश फार्मूला करेक्ट है इसका आंसर। इसी का अप्रोक्सीमेट फार्मूला हम लोग one twenty one two three under root A भी लिखते हैं इसको अप्रोक्सीमेटली। ये one twenty four A upon ten point four plus A को अप्रोक्सीमेटली हम लोग one two three under root A के बराबर भी, ये भी ऑप्शन में कई बार मिल जाता है। तो यहाँ पे ये इंग्लिश फॉर्मूला है, बिल्कुल करेक्ट है, बी ऑप्शन। चालीस परसेंट बच्चों ने यहाँ पे बी आंसर दिया है, सही है आपका जवाब बिल्कुल। और ये देखो डिकेंस और रिवीज में बड़ा ही सिंपल सा है। रिवीज में कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच है ना, तो टू बाई थ्री पावर में हो जाता है, है ना, पावर में टू बाई थ्री हो जाता है। इरिगेशन एंड हाइड्रोलॉजी के ही क्वेश्चंस हैं, पढ़ा होगा, मैंने तो पढ़ाया है भाई। डिकेंस में कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लेटर हैं। इनका समेशन ये टू बाई थ्री क्यों बोला, टू बाई थ्री है तो थ्री प्लस टू फाइव आ रहा है, है ना, सात लेटर हैं तो इसी तरीके से थ्री बाई फोर कर दो, थ्री बाई फोर पावर में कर देंगे एरिया की पावर में, ठीक है। तो ये सब बहुत बेसिक चीज़ें और बताया है मैंने, पचास बार नहीं बताऊंगा। चलिए next question number seven, question number seven, seven का आंसर करिए फटाफट। ड्यूरिंग अ स्ट्रोम, एक वर्षा के दौरान, the rate of rainfall observed at a frequency of 15 minute for one hour. ये देखो बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है ये। 15 मिनट के ड्यूरेशन पे ये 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 अलग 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 हमारे पास रेनफॉल का डेटा दिया हुआ है।
If phi index is 7.5 centimeter per hour then the total runoff will be, runoff कितना होगा यदि phi index 7.5 दिया हुआ है तो। Phi index इतना है तो रन ऑफ पूछा है, इससे ज़्यादा जो वर्षा होगी उसी में तो रन ऑफ निकलेगा। कितनी ज़्यादा हो रही है तो पहले 15 मिनट में कितनी हो रही है 12.5, तो 12.5 माइनस 7.5, 7.5 से जो कम वर्षा होगी वो पानी इन्फिल्ट्रेट हो जाएगा, इससे जो ज़्यादा होगी वो रन ऑफ में कंट्रीब्यूट करेगा। तो इस तरीके से हम लोग हर 15 मिनट का निकाल लेते हैं। 15 मिनट का पर आवर में दिया है, 15 मिनट तक इतना हो रहा है, यानी कि वन बाई फोर का मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि 15 मिनट है, 15 मिनट को आवर में बदलोगे तो कितना हो जाएगा वन बाई फोर प्लस दूसरे वाले 17.5 minus 7.5 into one by four plus तीसरे वाले ड्यूरेशन में यहाँ पे 22.5 माइनस 7.5 इंटू वन बाई फोर, और चौथे में तो 7.5 में से 7.5 जाएगा तो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से आपको वैल्यू मिल जाएगी कितना हमारे पास टोटल रन ऑफ हो रहा है, रन ऑफ रन ऑफ कितना हो रहा है यहाँ से बिल्कुल कैलकुलेट हो जाएगा। कितनी वैल्यू आ रही है जरा देखना, यहाँ से 7.5, यहाँ से 5 मिलेगा, यहाँ से 10 मिलेगा, यहाँ से 15 मिलेगा और डिवाइडेड बाई वन बाई फोर, यानी कि 20 डिवाइडेड बाई 4 कितना आ रहा है, 20 डिवाइडेड बाई 4 है ना, नहीं 30 डिवाइडेड बाई 4, 30 डिवाइडेड बाई 4 आ रहा है, तो यहाँ से आ जाएगा 7.5। D option is absolutely correct, यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है गाइज। यहाँ पे बहुत सारे बच्चों ने गलत आंसर दिया है, 36% स्टूडेंट आर सेइंग कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट है, तो गलत है आपका जवाब, यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट है 7.5, ठीक है, D option is absolutely correct. अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्थ, क्वेश्चन नंबर आठवें पे। आठवें का आंसर आपको करना है पोल में, फटाफट बताइए क्या आंसर रहने वाला है। और जब दो तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन हाइड्रोलॉजी के चार पांच क्वेश्चन दिख गया बच्चों से, जैसे किसी से नहीं हुए, तो वो सोचते हैं कि अच्छा ये आज का पेपर मेरे लायक नहीं है। अरे सब्र करो बेटा, क्वेश्चंस मिलते हैं, आपके जोन से भी मिलेंगे, हर जोन से क्वेश्चंस मिलते हैं, लेकिन आपको बस पेशेंस रखना है, हैव पेशेंस एंड वॉच, ठीक है। क्रीप स्ट्रेन आर, सिंपल सा क्वेश्चन है, अब इससे आसान क्वेश्चन तो आपको मिलने वाला नहीं है एग्जामिनेशन में। Caused due to dead load only, cause due to live load only, cause due to both dead load and live load only, independent loads, independent of loads, load पे डिपेंड ही नहीं करेगा।
चलो ये नई चीज सुनने को मिली। क्रीप स्ट्रेन क्या होता है? क्रीप स्ट्रेन होता है मटेरियल खुद के वेट या प्री स्ट्रेसिंग फोर्स की वजह से टाइम के साथ साथ उसमें एलोंगेशन या डिफॉर्मेशन देखने को मिल रही है, उसको हम लोग बोलते हैं time dependent strain, that is creep strain. अब ये क्रीप स्ट्रेन जो है ये किसकी वजह से मिलती है? या तो खुद का भार डेड लोड की वजह से, सस्टेन्ड लोडिंग, या फिर बोला जाए कि प्री स्ट्रेसिंग फोर्स की वजह से। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, cause due to dead load. 46% student ने यहाँ पे सही जवाब दिया है इसका। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर करना है पोल में फटाफट। चलिए guys, torsion resisting capacity of a given RC section, reinforce concrete section है, उसकी टॉर्जनल रेजिस्टिंग कैपेसिटी के बारे में क्वेश्चन है, पूछा गया है कि decreases with decrease in stirrup spacing, stirrup के बीच का स्पेस कम कर दिया जाए तो डिक्रीज कर जाती है। अब देखो जैसे आपके पास एक बीम है सपोज करो, और इसमें क्या क्या होगा, मेन रेनफोर्समेंट होगा, स्टिरप्स होंगे। स्टिरप की स्पेसिंग को कम करोगे यानी कि स्टिरप बढ़ गए ना, स्टिरप तो और ज़्यादा हो जाएंगे, स्पेसिंग को कम करोगे यानी कि और पास पास में स्टिरप को लगा दिया, और पास पास में स्टिरप लगाओगे तो स्टिरप्स बढ़ जाते हैं। तो स्टिरप बढ़ाने पे टॉर्जनल कैपेसिटी, रोटेट होने पे ट्विस्टिंग की कैपेसिटी और बढ़ जाती है, कम नहीं होती है। तो ये तो गलत है पहला option. Decreases with increase in longitudinal bar, in longitudinal bar जो लॉन्गिट्यूडनल स्टील है इसको भी बढ़ाओगे, इनकी संख्या बढ़ाओगे तो भी इंक्रीज होती है, डिक्रीज नहीं होती है, ये भी गलत है। Does not depends on stirrup and longitudinal steel, सरासर गलत है। Increases with increase in stirrup and longitudinal, stirrup को बढ़ाओ या लॉन्गिट्यूडनल स्टिरप को बढ़ाओ ये बढ़ती है, बिल्कुल करेक्ट है। डी ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन, 48% स्टूडेंट, ज़्यादातर स्टूडेंट ने इसका जवाब सही दिया है, बिल्कुल अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर आपको अगेन पोल में आंसर करना है फटाफट। चलिए गाइस बताइए फटाफट आंसर क्या होना चाहिए क्वेश्चन नंबर 10 का। क्वेश्चन नंबर 10 का answer, for limit state of collapse flexure the maximum strain in concrete at a outermost compression fibre is taken. कितना अच्छा क्वेश्चन है, कितना आसान, इससे अच्छा क्वेश्चन मिलेगा क्या? डाउनलोड नहीं हो रहा है क्या? क्या डाउनलोड तुम लोग यार, सही में तुम लोग आज।
इंजीनियरिंग, इंजीनियर्स की ब्लॉग बोल रहे हैं कि sir I am totally demotivated. Guys एक बात आपको ज़रूर बोलूँगा, मोटिवेशन डीमोटिवेशन ऐसे सब टर्म कुछ होते नहीं है सही मायने में देखूँ तो। ये केवल और केवल ना आपके डे टू डे रूटीन पे, डेली का जो रूटीन है ना उसी से डिपेंड करता है कि आप कितने ज़्यादा एनर्जेटिक फील कर रहे हो या कितने ज़्यादा डीमोटिवेटेड फील कर रहे हो। अगर डेली रूटीन फॉलो नहीं कर पा रहे हो तो आपको पूरे मंथ का एक बैकलॉग दिखाई देगा, कि लगेगा कि मैं पीछे हो चुका हूँ। और जैसे जैसे आपको लगने लगेगा ना ये कि मैं पीछे चल रहा हूँ, मैं आज अपना काम नहीं किया, मुझे जो करना था वो मैंने नहीं किया, तो आपको डिमोटिवेशन जरूर आएगा। तो आप खुद को सुधारिए अगर आपको अच्छा फील करना है तो। इसका आंसर दीजिए सबसे पहले। For limit state of collapse flexure, the maximum strain in concrete at outermost compression fiber is taken as। यार मैक्सिमम स्ट्रेन, स्ट्रेस स्ट्रेन का डायग्राम बनाते हैं। स्ट्रेन की बात अगर करें तो मैक्सिमम स्ट्रेन जो होता है आउटरमोस्ट कंप्रेशन फाइबर पे, यानी कि टॉप फाइबर पे, यहाँ पे कितना होता है 0.0035। बॉटम पे जहाँ पे स्टील लगी होती है वहाँ कितना होता है 0.002 plus 0.87 F Y upon E S, right. अगर स्ट्रेस की बात बोलूं तो स्ट्रेस डायग्राम किस तरीके से आता है, rectangular and then parabolic up to the neutral axis. यहाँ पे मैक्सिमम स्ट्रेस जो आती है, डिजाइन स्ट्रेंथ आती है 0.45 एफ सी के लेते हैं डिजाइन ग्राफ के लिए। यहाँ पे जो स्ट्रेन आती है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जहाँ से रेक्टेंगुलर हो रहा है, यहाँ पे 0.002 स्ट्रेन आती है। तो ये पूरा का पूरा चीज़ आपने पढ़ा होगा। यहाँ पे ये पूछा है 0.0035, कंप्रेशन में मैक्सिमम पूछा है तो 0.0035 करेक्ट है, option C option is absolutely correct. 64% student ने सही किया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 पे, क्वेश्चन नंबर 11 का गाइज आंसर करिए फटाफट आप लोग। चलिए, बिल्कुल एलएसएम का ही बताया मैंने। क्वेश्चन नंबर 11 बड़ा ही अच्छा सा यूनिक सा क्वेश्चन है, आसानी से जवाब दे सकते हो, कई बार किया होगा ऐसे क्वेश्चंस को। In the stability of floating body, floating body जो तैर रही हैं बॉडीज, उनके लिए stability condition, the stable equilibrium is attained if the metacentre M जो होगा वो point dash the centre of gravity, centre of gravity से ऊपर होगा, नीचे होगा, बीच में होगा, कोइंसाइड करेगा, पैरेलल होगा, क्या होगा, ऑप्शन दिया हुआ है। सेंटर ऑफ ग्रेविटी से मेटा सेंटर क्या होना चाहिए जब stable, stable condition है, स्टेबल इक्विलिब्रियम, मतलब उसको टिल्ट करोगे फिर वापस अपनी पोजीशन में आ जाएगा।
सारी वैकेंसी तो सिविल इंजीनियर्स के लिए ही है। पूछ रहा है सिविल इंजीनियर्स के लिए कौन सी वैकेंसी है अभी। NBCC JE की वैकेंसी है, एसएससी JE आपका आने ही वाला है, जनवरी में एग्जामिनेशन होगा। NHPC का अभी अपकमिंग एग्जामिनेशन है, ठीक है। चलिए इसका आंसर क्या होगा? अब अब ए ऑप्शन एब्सोल्युटली करेक्ट, साठ परसेंट बिल्कुल करेक्ट है बेटा। एम की एम जो होगा वो अब अब होगा जी से, जी से ऊपर होगा एम, ठीक है, जी से ऊपर होगा। और बायोन्सी अगर बी की बात करें तो वो इसके नीचे होगा, ठीक है। तो इसी के अबाउट रोटेट होता है मेटा सेंटर के अबाउट। यहाँ पे स्टेबिलिटी के लिए कंडीशन में एम अबव दी, बिल्कुल A option is absolutely correct. 58% student अभी भी देखो यार 40% 42% स्टूडेंट क्यों गलती करते हैं आई डोंट नो, लेकिन ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर कीजिए फटाफट। बारहवें प्रश्न का आंसर कीजिए सभी लोग। Rain drops are spherical because of, rain drop spherical होती हैं क्यों, इसका रीजन पूछा है। Rain drop spherical, rain drops are spherical because of viscosity, air resistance, surface tension force, atmospheric pressure. कुछ नहीं बोल सकते हैं। नीतीश बोल रहा है बहुत इजी क्वेश्चंस कराते हैं सर। नीतीश आज ही के सेशन के स्टार्टिंग के क्वेश्चंस जो है ना, तीन चार पाँच एक दो तीन चार पाँच छः सात, सातवें क्वेश्चन तक जरा बेटा करना और फिर बताना कितने तुमने सही किए, है ना। इजी और टफ से मतलब नहीं है, जो एग्जाम का लेवल है उसी एग्जाम के लेवल के क्वेश्चंस को करोगे ना। कि आज मैं आपको मैकेनिक्स के इरोडोव वगैरह और एच सी वर्मा सॉल्व कराऊँ यहाँ पे, और आपको देना है JE civil engineering, तो ये इजी और टफ वाली बात तो कभी करनी नहीं है किसी को भी, बड़ा गुस्सा आता है मुझे। बहुत इजी है तो एग्जामिनेशन निकालो, एक साल में पांच एग्जाम निकालो। रेनड्रॉप स्फेरिकल साइज, स्फेरिकल क्यों होते हैं? क्योंकि surface, it is due to the surface tension, बिल्कुल करेक्ट है, ये बचपन में भी आपने पढ़ा होगा, क्योंकि सरफेस टेंशन की वजह से सरफेस एरिया जो होगा वो कम से कम होने की कोशिश करता है। कम से कम सरफेस एरिया अगर होने की कोशिश करेगा तो स्फेयर एक ऐसा शेप है जिसका सरफेस एरिया मिनिमम होता है। पर्टिकुलर वॉल्यूम के लिए मिनिमम जो एरिया होगा वो किसका होगा? स्फेयर का होगा।
चलिए तो गाइज इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर सभी ने, in fact most of the student ने करेक्ट दिया है। 81% स्टूडेंट ने यहाँ पे सही आंसर दिया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर 13, फटाफट गाइज इसका आंसर करो। आज के सेशन में तो मैंने देखा कि कम से कम आधे से ज़्यादा बच्चों ने केवल एडमिट कार्ड आ गया है, डाउनलोड हो रहा है, नहीं हो रहा है, कब हो रहा है, इसी में बिता दिया तुम लोगों ने। चलो खैर कोई नहीं, जल्दी से जल्दी जवाब दो यहाँ पे। Filling the blanks with the most appropriate option. Quick lime reacts with water to form. Quick lime जो होता है CaO, पानी के साथ रिएक्ट करके क्या बनाता है? ऑप्शन में लिखा हुआ है limestone, slaked lime, chloride of lime, chalk powder. Slaked lime, limestone, chloride of, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है यार। रिएक्शन भी आपको पता होगा, CaO plus H2O क्या बनाता है? CaOH whole twice, इसको बोलते हैं slaked lime. B option is absolutely correct. 65% student ने बी ऑप्शन दिया है, बिल्कुल करेक्ट है। अभिलेश मार खाएगा है ना, एडमिट कार्ड आ गया है बच्चों, बार बार मैसेज कर रहा है एडमिट कार्ड आ गया बच्चों, खुद तो सेशन को अटेंड कर रहा है, एडमिट कार्ड आ गया बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और फटाफट इस क्वेश्चन में गलती करिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर 14 में जल्दी से जल्दी गलत करिए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग, और बताऊंगा मैं फिर सही आंसर। ऐसे क्वेश्चंस तो मैं जानता हूं कि किस क्वेश्चन में आपसे फटाक से गलती कराई जा सकती है। चलिए यहाँ पे पोल आपके सामने है, पोल में गलत ऑप्शन को चुनिए। Roadway width for national highway and state highway two lanes as per the IRC. Answer करिए। क्वेश्चन है roadway width for national highway and state highway for two lane as per the IRC. मैंने बोला था ना कि गलती करिए और मैं इसके लिए बैठा हूँ गलत क्वेश्चन कराने के लिए, तो गलत करोगे, जहाँ पे गलती होगी वहाँ पे मैं सुधारने के लिए आऊँगा। लेकिन हाँ, मैं बोल के बोलता हूँ कि इस क्वेश्चन में गलत करोगे और तुम लोग करते हो। देखो 61% स्टूडेंट आर सेइंग कि ए ऑप्शन इज करेक्ट, और बहुत सारे बच्चों ने ए ऑप्शन को ही करेक्ट माना है।
ऑप्शन में आंसर भी कर रहे हैं। तो गाइज यहाँ पे रोडवे लेन की विड्थ नहीं पूछा है, रोडवे विड्थ पूछा है, लेन की नहीं कि टू लेन रोड की लेन की चौड़ाई कितनी होती है, रोडवे विड्थ पूछा है national highway and state highway के लिए। तो क्या लेते हैं हम लोग, प्रीफर करते हैं, और प्लस हाईवे के लिए पूछा है, national highway and state highway के लिए। तो क्राइटेरिया यहाँ पे 12 एम एम बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ज़्यादातर बच्चों ने यहाँ पे 7.5 आंसर किया है। याद रख लेना यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए तो एनएच और एसएच के लिए आपको प्लेन एंड रोलिंग टेरेन के लिए 12 मीटर, 12 मीटर, और अगर मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आए तो 9 मीटर, अदर डिस्ट्रिक्ट रोड आए तो 7.5 से 9 आईआरसी रिकमेंडेशन है। विलेज रोड के लिए 7.5। ये हम लोग रोडवे की विड्थ लेते हैं, रोडवे विड्थ इन मीटर, सारी की सारी विड्थ मीटर में है, याद रख सकते हैं। माउंटेनियस के लिए अलग होता है, इसका स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले सकते हैं, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो आप लोग, अगर जिसको मन करे स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि आपको आगे फ्यूचर में याद करने के लिए आसानी रहे। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 पोल क्रिएट कर दे रहा हूँ, आंसर कीजिएगा फटाफट। चलो गाइज यहाँ पे, अच्छा हाँ एक चीज़ और, चलिए इसका आंसर कीजिए पहले, फटाफट आंसर करो। Abrasion test is conducted to find, abrasion test is conducted to find, क्या फाइंड करने के लिए एब्रेजन टेस्ट को कंडक्ट किया जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। मुकेश फॉर्मेशन विड्थ पे जाओगे तो फिर तो अब डिटेल में बताना पड़ जाएगा, है ना। बिल्कुल करेक्ट था उसका, 12 मीटर ही रोडवे विड्थ होगी 100%, उसमें कोई डाउट मत रखना एनएच के लिए और एसएच के लिए। नहीं पढ़े हो तो पढ़ो अच्छे से। एब्रेजन टेस्ट किसके लिए किया जाता है? Hardness of aggregate, strength of aggregate, toughness of aggregate, durability of aggregate. बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पे तो गलत होना ही नहीं चाहिए था। एब्रेजन टेस्ट, एट्रीशन टेस्ट अगर पूछा जा रहा है तो ये जो एग्रीगेट होता है अगर रोड पे यूज कर रहे हैं तो उसमें वियर एंड टीयर कितना आ रहा है, हार्डनेस के लिए किया जाता है वियर एंड टीयर को मेजर करके। Los Angeles abrasion testing machine आपने सुना होगा, ए ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है, ए ऑप्शन, ठीक है। इक्यावन percent, fifty one percent student are saying कि ए ऑप्शन करेक्ट है और उनका आंसर करेक्ट है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। The maximum super elevation on a hilly road should not exceed. Again one of the easiest question बोल सकते हैं आज के सेशन का। सोलहवें क्वेश्चन का आंसर कीजिए। चलिए फटाफट बताएंगे गाइज आप लोग।
यहाँ पे maximum super elevation on hilly road should not exceed, hilly road के लिए मैक्सिमम सुपर एलिवेशन की वैल्यू कितने से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए ये पूछा है, not greater than, should not exceed. तो आप सबको पता है ना कि मैक्सिमम सुपर एलिवेशन पूछ रहा है यहाँ पे, तो अलग अलग केसेज आपने पढ़े होंगे, प्लेन एंड रोलिंग टेरेन के लिए, हिली के लिए, अर्बन के लिए। तो जल्दी से बता दो आप यहाँ पे, अगर आपसे प्लेन एंड रोलिंग एरिया लिखा रहता है यहाँ पे, प्लेन एंड रोलिंग पूछा जाता, प्लेन एंड रोलिंग के लिए अगर आपसे पूछा जाता तो सात परसेंट हो जाता मैक्सिमम सुपर एलिवेशन की वैल्यू। हिली के लिए कितना हो जाएगा, दस परसेंट। और अगर आपसे पूछा जाता अर्बन के लिए तो अर्बन के लिए आप लोग जानते हैं चार परसेंट होता है। तो यहाँ पे आपसे हिली के लिए पूछा है इसलिए डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा सात परसेंट हिली रोड पूछा है भाई साहब, यहाँ पे कितने लोग ऐसी गलती कैसे कर दे रहे हो यार, ऐसी गलती कैसे? हिली रोड पूछा है शुड नॉट एक्सीड, तो आप लोगों ने ए ऑप्शन बोला है, लगभग मैक्सिमम बच्चों ने चौवालीस परसेंट स्टूडेंट ने गलती कर दी यहाँ पे। हिली रोड पूछा है ना सुपर एलिवेशन की मैक्सिमम वैल्यू, ये तो बेसिक चीज है, ये तो स्टार्टिंग में लिखवाया जाता है सुपर एलिवेशन में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर कीजिए फटाफट, पोल में आंसर सबमिट कीजिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का। हाँ स्नो वाले केस में बिल्कुल सही कह रहे हो, किसी ने बोला स्नो वाले केस में हिली का, तो स्नो वाला केस यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, एक बार स्पेशली वो क्वेश्चन पूछा भी गया है, स्नो बॉन्डेड अगर आपका रोड है तो, ठीक है। यहाँ पे कुछ लिखा था क्या वहाँ पे, स्नो वगैरह कुछ लिखा था क्या? नहीं लिखा था, तो आपको जनरल आंसर करना है। स्नो बॉन्डेड का भी पूछा गया एक बार, सात परसेंट टिक करोगे उसके लिए। Which one which one is not a road pattern, इनमें से कौन सा रोड पैटर्न नहीं है? जो नहीं सुने होगे वही नहीं होगा, जो सुने होगे पैटर्न रोड पैटर्न में स्टार एंड ब्लॉक पैटर्न ऐसे सुने हैं ना आपने, नागपुर रोड प्लान भी पढ़ा होगा। चलो खैर आंसर करो इसका। Block pattern, star and block pattern, hexagonal pattern और डायमंड पैटर्न। तो यहाँ पे सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर ज्यादातर बच्चों ने यहाँ पे डी ऑप्शन दिया है। हेक्सागोनल भी बोल रहे हैं कुछ लोग, हेक्सागोनल पैटर्न होता है भाई आशुतोष। डायमंड पैटर्न ये आपने रोड पैटर्न नहीं, डायमंड क्रॉसिंग जरूर सुना होगा, डायमंड क्रॉसिंग सुना होगा, डायमंड क्रॉसिंग होती है, डायमंड पैटर्न की रोड नहीं होती है, ठीक है। डायमंड पैटर्न बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे, fourth option is absolutely correct. जिन बच्चों ने चौथे ऑप्शन को सेलेक्ट किया बिल्कुल करेक्ट है गाइज, है ना।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारहवां, एटीन क्वेश्चन, यहाँ पे पोल क्रिएट कर दे रहा हूँ, इसका आंसर करिए आप लोग। नंबर नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब आई थिंक कुछ तो गड़बड़ है दया, है ना। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, अठारहवां क्वेश्चन है ये, एटीन क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटीन है। In India yellow and white colour on a milestone indicates. Yellow और व्हाइट कलर आपने देखा होगा ना, माइलस्टोन मील के पत्थर बोले जाते हैं, जैसे रोड के साइड साइड में जो स्टोन लगे होते हैं जिसमें बोल लिखा रहता है कि इतने किलोमीटर, इतने किलोमीटर, कानपुर इतने किलोमीटर, है ना, गुड़गांव इतने किलोमीटर, ऐसे देखा होगा आपने अलग अलग हाईवे पे, नेशनल हाईवे पे, रूरल रोड पे, स्टेट रोड पे, एमडीआर पे, और उनके कलर भी कई बार अलग अलग होते होंगे, है ना। तो इसके बारे में पूछा है कि अगर ये वाइट कलर का है और येलो कलर का है तो वो कहाँ पे यूज होगा, नेशनल हाईवे में, रूरल रूरल रोड में, ग्रामीण सड़कों पे, ग्रामीण क्षेत्रों की सड़कों पे, स्टेट हाईवे पे या एमडीआर मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड पे। अब तुक्केबाजी में तो भैया आपसे कोई जीत नहीं सकता है, तुक्के मारने लगे सबके सब। क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है यहाँ से, जरूरी नहीं है कि यहाँ पे नेशनल हाईवे का ही क्वेश्चन पूछा जाए। हालांकि यहाँ पे तो बहुत सारे बच्चों ने नेशनल हाईवे को सही बताया है और बिल्कुल करेक्ट है। चलिए ए ऑप्शन यहाँ पे सही मान लेते हैं हम लोग, ज़्यादातर बच्चों ने, संतावन परसेंट स्टूडेंट ने। और दिखा देता हूँ आपको फिगर पूरा का पूरा। अगर आपके पास नेशनल हाईवे पूछा जाए तो येलो एंड वाइट स्ट्रिप, ये देखो यहाँ पे ये दिखाई दे रहा होगा, नेशनल हाईवे के लिए यहाँ पे येलो और नीचे वाइट, इस पे आपको लिखा रहता है जो भी कंटेंट होगा, किलोमीटर वगैरह। स्टेट हाईवे अगर दिया रहे तो ग्रीन और वाइट, और ब्लैक और वाइट अगर दिया रहे यानी कि सिटी है या डिस्ट्रिक्ट रोड है, मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड है एमडीआर वगैरह के लिए। और रूरल रोड के लिए ऑरेंज कलर हो जाता है और वाइट हो जाता है, ऑरेंज और वाइट कलर हो जाता है। तो इस तरीके का कलर में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, यहाँ पे आप लोग याद रख लीजिएगा। ये पूरा का पूरा स्क्रीनशॉट ले लो मन करे तो, कंफ्यूजन है तो, कंफ्यूजन अब आगे से नहीं होगा, ठीक है, क्लियर है। तो आज यार गाइज हमने इतने क्वेश्चंस कर लिए, आज के लिए सफिशिएंट है। आज थोड़ा सा कम ही रखते हैं क्वेश्चंस को, कम क्या सेशन का टाइमिंग भी लगभग होने वाला है। अठारह क्वेश्चंस कर लिए, आई होप आप में से बहुत सारे बच्चों ने काफ़ी क्वेश्चंस के आंसर सही दिए होंगे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर जो है मोस्ट ऑफ the student ने सही दिया था। यहाँ पे नेशनल हाईवे में येलो एंड वाइट, ठीक है, ग्रीन और वाइट रहे तो स्टेट हाईवे टिक करते। अगर एमडीआर के लिए पूछा है तो यहाँ पे ब्लू और ब्लैक, कई बार यहाँ पे ना ब्लू भी कलर दे देता है, ब्लू या ब्लैक रहता है, तो ब्लू और ब्लैक दोनों ही चलेगा। ब्लू और ब्लैक सिटी या डिस्ट्रिक्ट रोड में आपको देखने को मिलता है। विलेज रोड में ऑरेंज और रूरल में, जैसे विलेज में या फिर रूरल रोड में यहाँ पे ऑरेंज और व्हाइट का स्ट्रिप देखने को मिलता है, ठीक है।
बारह नहीं हुए, अट्ठारह हुए, एटीन्थ क्वेश्चन था ये बेटा, ठीक है। आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा और कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिला होगा। जिसको भी कुछ ना कुछ डेली सेशन में कुछ सीखने को मिलता है वो जरूर अटेंड किया करिए। अगर लगता है कि वर्थ है सेशन, अदरवाइज आपको भी लगता है कि क्वेश्चंस तो ईजी हैं, मुझे सब आता है, मुझे कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है, तो आप आराम से घर में सो के गाना सुन सकते हैं। आपके पास पूरी की पूरी फ्रीडम है। लेकिन हाँ, जिनको पढ़ना है साढ़े आठ बजे डेली वाई टी सेशन पे यूट्यूब पे आप आ सकते हैं। engineers adda के इस प्लेटफॉर्म पे मेरे द्वारा क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराई जाती है, उसको सेशंस को अटेंड करने के लिए, ठीक है। तो थैंक यू सो मच सभी को। और जो भी न्यू स्टूडेंट हैं, नए स्टूडेंट हैं, देखो यार जिनको भी पढ़ना है, अगर कंसेप्ट सीखना है तो ज्वाइन कर सकते हैं हमारा पेड क्लासेस जो engineers adda की तरफ से अड्डा 24/7 के ऑफिशियल एप्लीकेशन पे आपको प्रोवाइड कराया जाता है। जिनके पास नहीं होगा ये एप्लीकेशन अड्डा 24/7 का, डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आप ज्वाइन कर सकते हो। ये आरंभ बैच, ये पर्टिकुलर बैच है, यहाँ मेरी फोटो लगी हुई है। इस पर्टिकुलर बैच की स्टार्टिंग जो हो रहा है, इसका आरंभ जो हो रहा है स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग से होगा और 24 तारीख, 24 मार्च यानी कि परसों से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। डिस्काउंट के लिए इस कूपन कोड का यूज़ कर सकते हो Y two nine three. Join कैसे करना है, एप्लीकेशन में जाओगे, सर्च करना, बस लॉगिन करने के बाद सर्च करना आरंभ, आपको ये दिखाई दे जाएगा all A J civil engineering, क्योंकि सारे के सारे एग्जाम इसमें कवर्ड हो जाएंगे, जितने भी ए जे के एग्जाम्स हैं सारे, टेक्निकल नॉन टेक्निकल सब कुछ। तो जिनको भी चाहिए ज्वाइन करना है, ये कूपन कोड है Y two nine three, discount code, discount price में इसको ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much guys. और एडमिट कार्ड के बारे में ज़रूर बता दूंगा अगर आया होगा तो, ठीक है। इसी तरीके से प्रिपरेशन करते रहिए, पढ़ते रहिए, बने रहिए सेशन में डेली। और कोई भी रिक्वायरमेंट है, कोई भी अब जॉब अपडेट है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सारी की सारी अपडेट मैं यहाँ पे प्रोवाइड कराता रहता हूँ, ठीक है। एक पूछ रहा है कि सर आपकी शादी हुई है कि नहीं, नहीं हुई है तो बताइए, कुछ पढ़ नहीं पाया मैंने, पूरा लंबा चौड़ा लिखा था, कोई बात नहीं बेटा, ठीक है। चलिए okay, thank you, thank you so much. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही।